हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में हम लोग भारतीय संख्या प्रणाली में इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार लिखना सीखेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, भारतीय संख्या प्रणाली में सबसे पहले क्या आता है? तो भारतीय संख्या प्रणाली इंडियन number system में सबसे पहले आता है इकाई। और इकाई को कैसे लिखते हैं? तो देखिए, इकाई का मतलब होता है एक। इकाई को एक के द्वारा सूचित करते हैं। इकाई के बाद आता है दहाई। और दहाई को कैसे लिखते हैं? तो देखिए, दहाई का मतलब होता है दस। यहाँ पर देखिए, इकाई दहाई, दहाई का मतलब होता है दस। दहाई के बाद आता है सैकड़ा। और सैकड़ा में क्या होता है? तो देखिए, सैकड़ा का मतलब होता है एक सौ और इसमें टोटल तीन अंक होता है। देखिए, इकाई, दहाई, सैकड़ा। सैकड़ा के बाद आता है हजार। और हजार में कितना अंक होता है? तो देखिए, इसमें एक है, दो है, तीन है, तो हजार में हो जाएगा टोटल चार अंक। देखिए, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, चार, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार। और देखिए, हम लोग संख्या में क्या करते हैं, सबसे पहले पीछे की ओर से तीन अंक के बाद कॉमा लगाते हैं। तो याद रखिएगा, सबसे पहले तीन अंक, तीन अंक के बाद दो अंक, दो अंक, इसके बाद दो दो अंक के बाद कॉमा लगता है। हजार के बाद क्या आता है? तो देखिए, हजार के बाद आता है दस हजार। हजार के बाद आता है दस हजार और दस हजार में टोटल चार संख्या होता है, मतलब चार जीरो होता है, टोटल पाँच संख्या। देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार। और यहाँ पर तीन अंक के बाद कॉमा लगा देंगे। देखिए, ये दस हजार हो गया। दस हजार के बाद क्या आता है? तो हजार के बाद आता है lakh. तो यहाँ पर लिख दिए lakh. देखिए, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, lakh. और lakh में टोटल छः अंक होता है। देखिए, यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। और हम लोग पहले तीन अंक के बाद कॉमा लगाते हैं, फिर इसके बाद दो अंक। देखिए, यहाँ पर इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, lakh, यहाँ पर एक lakh है। lakh के बाद क्या आता है? तो lakh के बाद आता है दस lakh. तो यहाँ पर दस lakh लिखेंगे। और इसमें देखिए, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, lakh, दस lakh, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, टोटल सात अंक है।
अब कॉमा लगाएंगे पीछे से तीन अंक के बाद, इसके बाद फिर दो अंक के बाद। देखिए दस lakh है। lakh के बाद क्या आता है? तो lakh के बाद आता है crore, और crore में कितना अंक होगा? तो देखिए पहले लिखते हैं इकाई, इकाई के बाद दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, lakh, दस lakh, इसके बाद crore. तीन अंक के बाद पहले कॉमा लगाएंगे, फिर दो अंक और इसके बाद फिर दो अंक के बाद। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, crore में टोटल आठ अंक है। फिर से पढ़ते हैं इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, lakh, दस lakh, crore, एक crore है। इसके बाद आता है दस crore, crore के बाद क्या आता है? दस crore. तो इसको हम लोग लिख लेंगे। तो देखिए इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, lakh, दस lakh, crore, दस crore. पहले तीन अंक के बाद, फिर दो अंक के बाद, फिर दो अंक के बाद। अब देखिए इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, lakh, दस lakh, crore, दस crore, दस crore. इसके बाद क्या आता है? तो crore के बाद आता है अरब। तो यहाँ पर लिख लेंगे अरब। तो पहले आता है इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, lakh, दस lakh, crore, दस crore, फिर अरब। इसके बाद तीन अंक, पहले तीन अंक, फिर दो अंक, दो अंक और फिर दो अंक। अब पढ़िए इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, lakh, दस lakh, crore, दस crore, अरब। तो देखिए कुछ इसी प्रकार से भारतीय संख्या प्रणाली में संख्याओं को लिखा जाता है। तो यदि यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।